हेलो फ्रेंड्स, आइए इस वीडियो में हम बात करेंगे देश की Finance Minister Nirmala Sitaraman ने बजट पेश किया है मंगलवार को, और इस बजट की मुख्य दस बातें। भारत की आर्थिक वृद्धि दर नौ दशमलव दो प्रतिशत अनुमानित है, जो सभी बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में सबसे अधिक है। चौदह क्षेत्रों में उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना के तहत 60 लाख नए रोजगार का सृजन होगा। राष्ट्रीय राजमार्ग नेटवर्क में 2022-23 में 25,000 किलोमीटर का विस्तार दिया जाएगा। हर घर नल से जल के तहत वर्ष 2022-23 में 3.8 करोड़ परिवारों को शामिल करने के लिए 60,000 करोड़ रुपए आवंटित किए गए। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा डिजिटल रुपए की शुरुआत 2022-23 में की गई है, जैसे क्रिप्टो करेंसी के ही प्रकार हैं बिटकॉइन और शिबा इनु। आयकर दरों और स्लैब में कोई बदलाव नहीं, मानक कटौती भी यथावत। तराशे और पॉलिश हीरे रत्नों पर सीमा शुल्क घटाकर पाँच प्रतिशत किया गया। डिजिटल पेमेंट्स के ट्रांसफर से होने वाली किसी भी आय पर 30 परसेंट की दर से कर लगाया जाएगा। रक्षा क्षेत्र में आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने के लिए पूंजीगत खरीद बजट का अड़सठ प्रतिशत घरेलू उद्योग के लिए निर्धारित किया गया है। और अंत में, जैसा कि हम जानते हैं, मोबाइल चार्जर की कीमतें बहुत बढ़ी हुई हैं, ऐसे में मोबाइल चार्जर की कीमतें सस्ती होंगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। सब्सक्राइब कर दीजिएगा विद बेल बटन। जय हिंद मेरे मित्रों।